हे हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हर CA foundation final and intermediate students के रिजल्ट रिगार्डिंग। लाइक रिजल्ट आने के बाद और रिजल्ट आने के पहले बहुत सारे स्टूडेंट्स के माइंड में एक ही डाउट्स आता है, जो स्टूडेंट को ऐसा लगता है रिजल्ट आने के बाद कि सर मेरा रिजल्ट फेल आ गया है, क्या मुझे फिजिकल कार्ड मिलेगा? या फिर रिजल्ट आने के पहले बहुत सारे सीए स्टूडेंट्स के माइंड में ये एक डाउट रहता है कि सर क्या मैं फेल हो गया तो मुझे फिजिकल कार्ड मिलेगा? तो इसका एक ही आंसर है यस। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता दूं, जितने भी CA foundation final and intermediate foundation final and intermediate students को पता होगा, बट फाउंडेशन स्टूडेंट्स को बता दूं, जो भी रिजल्ट आता है आपका I C M I C I के ऑफिशियल वेबसाइट पे और आपका रिजल्ट पास हो फेल हो, बट आपको फिजिकल कार्ड भेजा जाता है आपके घर पे। इनकेस अगर आप पास है CA foundation तो, अगर आप फेल है तो आपको फेल का सर्टिफिकेट डायरेक्टली icai के ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा आपका फेल वाला रिजल्ट। सो रिजल्ट कैसे मिलेगा इस वीडियो में इन डीप बताऊंगा। रिक्वेस्ट है आप सभी से कि आप अगर यूट्यूब चैनल पर नए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड जो साइड में बेल आइकन वाला बटन है उस पर प्रेस करके चैनल के ऑल वाले सेक्शन पे दबा दे, ताकि आप कोई भी icai का इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मिस ना कर सके। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको अपना फेल वाला सर्टिफिकेट, मैं खाली उन स्टूडेंट्स को बता रहा हूँ और पर्पस खाली फाउंडेशन स्टूडेंट का है। हो सकता है अगर इंटरमीडिएट एंड फाइनल स्टूडेंट्स को नहीं पता है तो आप भी देख सकते हैं, बट पर्पस मेरा फाउंडेशन स्टूडेंट्स को लेके है। तो इन केस अगर आप फाउंडेशन एग्ज़ाम कोई भी ईयर में हो, दिसंबर, नवंबर या फिर मई वाला है, अगर आप फेल हुए किसी भी एग्ज़ाम में, तो अब आपके माइंड में डाउट आता है सर मैं फेल हो गया हूँ, घर पे पता चला, या फिर बहुत सारे स्टूडेंट छुपा लेते हैं कि मैं फेल हूँ, तो उनको बता दूँ कि फेल वाला सर्टिफिकेट भी मिलता है। कैसे मिलेगा अब इस वीडियो में डीप बताता हूँ। आपको icai के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना होगा। उसके बाद स्टूडेंट वाला सेक्शन आपको दिख रहा होगा, सिंपली स्टूडेंट वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप स्टूडेंट वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे स्टूडेंट एग्जामिनेशन का एक सेक्शन मिल जाएगा। सिंपली आपको एग्जामिनेशन वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है। अब आप जैसे एग्जामिनेशन के सेक्शन पे क्लिक करते हैं तो थोड़ा सा वेट करेंगे। अगर आप एग्जामिनेशन वाले सेक्शन पे क्लिक करने के बाद तो आपको नीचे स्टूडेंट एग्जामिनेशन पोर्टल करके एक सेक्शन दिखता होगा। I hope आपको शो रहा होगा एग्जामिनेशन पोर्टल। आपको एग्जामिनेशन पोर्टल पे क्लिक कर देना है। जैसे आप एग्जामिनेशन पोर्टल पे क्लिक कर लेते हैं तो यहाँ पे एक देख सकते हैं आप लॉगिन एंड रजिस्टर का सेक्शन मिल जाएगा। सिंपली आपको लॉगिन एंड रजिस्टर वाले सेक्शन पे क्लिक करके अपनी लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल देना है। लाइक देख सकते हैं यहाँ पे login ID and password, sir login ID and password. Foundation students आप नए हैं, आपको डीप में बता रहा हूँ। Login ID and password exam जब आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा तो आपको लॉगिन आईडी मिली होगी और आपने पासवर्ड भी क्रिएट किया होगा। सेम पासवर्ड आपको डाल के लॉगिन हो जाना है।
देख सकते हैं स्टूडेंट आप, अगर आप लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड डाल के लॉगिन हो गए हैं, ये एक फेल स्टूडेंट्स का बता रहा हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको ये भी बता देता हूँ, जो स्टूडेंट ने मेल आईडी वेरिफिकेशन नहीं किया होगा तो प्लीज़ रिजल्ट के पहले अपना मेल आईडी वेरिफिकेशन कर लेना, बिकॉज आपको मेल पे भी नोटिफिकेशन आ जाता है कभी-कभी, तो मेल आईडी वेरिफिकेशन करना कंपलसरी है। अगर नहीं पता आपको तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पे एक वीडियो बना चुका हूँ मेल आईडी वेरिफिकेशन का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो apply and track your application, यहाँ पे मैं एक स्टूडेंट्स का दिखा, एक स्टूडेंट का दिखा रहा हूँ, जो स्टूडेंट मेरा ही स्टूडेंट है और उसने मेरे को ही शेयर किया था, सर मैं फेल हो गया हूँ, और बाद में मैंने उसको बताया भी कि आपका फेल वाला मार्कशीट मिलता है। तो देख सकते हैं जुलाई का स्टूडेंट था, जुलाई 2021 का एग्ज़ाम फेल हो गया था जुलाई 2021 में। तो आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देख सकते हैं मार्कशीट ई लॉकर जून 2022, जो कि जुलाई स्टूडेंट था, समझ सकते हैं जून जुलाई एक ही हो गया। मार्कशीट ई लॉकर, ये जो मार्कशीट है आपका, जो आप फेल हो गए हैं तो फेल का सर्टिफिकेट मार्कशीट ई लॉकर में आपको मिल जाएगा। आपको क्लिक कर देना मार्कशीट ई लॉकर पे, हालांकि यहाँ पे क्लोज हो गया है बिकॉज ये जून 2021 में इनका ई लॉकर आया था। बट आप अब एक डाउट आता है हर स्टूडेंट के माइंड में, सर अभी मैं फेल हुआ हूँ, क्या मुझे अभी मिल जाएगा? बहुत बड़ा डाउट है ये सब स्टूडेंट का कि सर नहीं मिल रहा है मेरे को। तो अगेन बोल रहा हूँ, आज रिजल्ट निकला, आप फेल हैं तो 1 मंथ 2 मंथ के बाद आपको ई लॉकर का ऑप्शन आएगा और उसके बाद आप क्लोज यहाँ पे डाउनलोड करके एक सेक्शन दिखेगा, जहाँ पे अभी हालांकि क्लोज दिख रहा है, यहीं पे डाउनलोड करके एक सेक्शन दिखेगा, आप डाउनलोड करिए और आपका पूरा डिटेल दिखेगा कि कैसे आप किस मार्क, किस सब्जेक्ट में कितना मार्क्स आया, किस में कहाँ फेल हुए हैं आप, पूरा आपको डेटा मिल जाएगा। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ अपने और फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, अपने अगर आप स्टूडेंट हैं तो अपने और फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, प्रोफेशनल्स है तो अपने जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको शेयर कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड जो साइड में बेल आइकन वाला बटन उस पर प्रेस करके चैनल पे ज्वाइन हो जाना, ताकि आप कोई भी CA exam regarding update miss ना कर सके। थैंक यू स्टूडेंट्स। अगर आपके माइंड में कोई डाउट आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना, मैं उसको ज़रूर सॉल्व करूँगा।